Hello everyone, CBSE board candidates 2022 both class 10 and class 12। मेरे प्यारे दोस्तों, बोर्ड एग्जाम तो ऑलरेडी हमारे लिए काफी ज्यादा एक टेंशन है, एक टेंशन का माहौल है कि पता नहीं क्या होगा, कैसे हम परफॉर्मेंस देंगे, कैसा करके डेट शीट रहेगा। लेकिन ये प्रॉब्लम सिर्फ और सिर्फ आपके सामने नहीं है, ये खुद Central Board of Secondary Education के सामने एक बड़ा चैलेंज बनकर सामने आ रहा है। जी हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, बहुत ही बड़ी अपडेट आप सबके लिए। ऐसे में कई सारे चेंजेस ऑलरेडी आपके लिए हो चुकी हैं। जैसा कि हम आप सबको हमेशा से कहते हैं ना कि आप एक्सपेरिमेंटल बैच हैं, बट स्टिल मेरे प्यारे दोस्तों यहां पर डॉक्टर धर्मेंद्र प्रधान कह लीजिए या आपके spokesperson CBSE spokesperson Rama Sharma ma'am कह लीजिए, सबके सामने एक बड़ा चैलेंज है। आप लोग एक बड़े चैलेंज के तौर पर सामने आ रहे हैं सीबीएसई का, क्योंकि मेरे प्यारे दोस्तों सिर्फ आपको क्लास 10 12 पास होने से बात यहाँ पे खत्म नहीं हो जाएगी, आगे के लिए भी सोचना है। आगे के कई सारे चैलेंजेस हैं, आपके आगे के एडमिशंस हैं, Class 11 में एडमिशंस हैं, कॉलेजेस के एडमिशंस हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं, ये सब कौन देखेगा? करना आपको है, ऑर्डर पास करना उनको है। तो एक बड़ा चैलेंज सबके सामने और कई सारे ऐसे अपडेट्स आपके लिए आ रही है मेरे प्यारे दोस्तों जो आपको थोड़ा परेशान कर सकते हैं। तो चलिए इस इंपॉर्टेंट वीडियो आपके स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि कई सारे चेंजेस आपके डेट शीट्स में हो सकते हैं। एंड अनफॉर्चुनेटली ये बताते हुए बुरा भी लग रहा है कि आपको बहुत ही कम गैप मिलेगा, बहुत ही कम गैप मिलेगा, क्योंकि आईसीएसई का पैटर्न आपके स्क्रीन पर आ रहा होगा। एंड आप खुद देख लीजिए, एग्जाम्स के गैप देख लीजिए, एक दिन का गैप और 2 दिन का गैप, उससे ज्यादा एकदम भी गैप नहीं दिया गया है। एंड आप सबको पता है कि दोनों पैरेलल बोर्ड्स हैं तो दोनों के डिसीजंस कहीं ना कहीं एक जैसे ही रहेंगे, बट सीबीएसई के रूल के अकॉर्डिंग हमेशा से 2 या 3 दिन का गैप कंपलसरी रहता ही है बोर्ड्स की तरफ से। तो यहाँ तो थोड़ी बहुत कॉन्फिडेंस है आप लोगों के लिए, बट स्टिल स्ट्रगलिंग पॉइंट पे आप चल रहे हैं। क्यों डेट्स आपके चेंज होने के चांसेस हैं और क्या क्या पॉसिबिलिटीज है, मैं आप सबको एक एक करके बता दूंगा इस छोटी सी वीडियो में मेरे प्यारे दोस्तों। पर उससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज फ्रॉम अनअकैडमी, जो कि आपके प्रिपरेशन फ्री टेस्ट हर एक सब्जेक्ट का आपको करवाया जा रहा है आपके टर्म 2 प्रिपरेशन के लिए, आपके टर्म 2 एग्जामिनेशन के लिए। तो मेरे आपसे पूरी पूरी उम्मीद है मेरे प्यारे दोस्तों कि इस एग्जाम को आप देंगे। तो जैसा कि बोर्ड एग्जाम फाइनल होने वाला है, स्टार्ट होने वाला है, और आपके प्रिपरेशन में हेल्प करने के लिए मेरे प्यारे दोस्तों फ्री है, ठीक है ना, एकदम से फ्री नोट्स वगैरह सब मिलेंगे। अनअकैडमी लेकर आया है Emerge mock test series for class 10 12 and full final exam syllabus यहाँ पे कंप्लीट कराए जाएंगे। और साथ ही साथ अगर आप टेस्ट में अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे तो आपको मोबाइल या लैपटॉप जीतने का मौका मिल सकता है। एंड रादर यहाँ पे 45 टू 90 मिनट्स का टेस्ट है, 22 टू 40 क्वेश्चन ही होंगे। क्लास 10 12 साइंस कॉमर्स के स्टूडेंट्स फ्री में इस टेस्ट को अटेम्प्ट कर सकते हैं। हर टेस्ट के बाद आपको मेरे प्यारे दोस्तों डिटेल्ड स्कोर कार्ड दिया जाएगा एंड आप अपने रैंक भी चेक कर सकते हैं। Detailed score card report and all this things आपको मिलेगा, जिससे आप अपनी स्ट्रेंथ भी चेक कर सकते हैं। टॉपिक वाइज वीडियो एनालिसिस भी अवेलेबल है। साथ ही साथ अनअकैडमी Combat में भी मेरे प्यारे दोस्तों आप पार्ट ले सकते हैं। आप या आपका कोई अपना है तो फ्री लाइव टेस्ट देकर क्लास 6 टू क्लास 12 के स्टूडेंट आप यहाँ पे पार्टिसिपेट एवरी संडे कर सकते हैं। तो लर्नर्स इतनी अच्छी बेहतरीन मौका, और हमारा कोड है miyabhai, जिसे यूज करके आपको मिलती है 10% का ऑफ। तो जल्दी से एनरोल करिए। चलिए वीडियो में आगे बढ़ जाते हैं।
मेरे प्यारे दोस्तों, सीबीएसई का हाल ही का स्टेटमेंट आया है आप लोगों के लिए कि जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं उनको नज़र में रखकर आपके डेट शीट का प्रिपरेशन किया जा रहा है। और आप लोग सुनकर हैरान हो जाएंगे कि ये जो डिसीजन है ये दोनों को इफेक्ट करेगा, both class 10 and class 12 को, और किस वे में इफेक्ट कर रहा है मैं आप सबको बता देता हूँ।
सबसे पहले फर्स्ट अटेम्प्ट जेई का हो रहा है आपके एग्जाम से कुछ दिनों पहले, और दूसरा अटेम्प्ट होगा जैसे ही आपका एग्जाम खत्म होगा 25 तारीख को या 25 मई को आपका जेई का सेकंड अटेम्प्ट है। सीबीएसई के लाखों बच्चे अपीयर होते हैं। वैसे वेस्ट बंगाल ने भी डिसीजन लेने का निर्णय लिया है, आपके स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। मतलब हर एक बोर्ड्स जो है इन एंट्रेंस एग्जाम को, कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स को ज्यादा फोकस दे रही हैं, क्योंकि आप सबको पता है डॉक्टर इंजीनियर्स के ये एग्जाम होता है, एंट्रेंस एग्जाम होता है और इसमें लाखों बच्चे पार्टिसिपेट करते हैं, उनका ड्रीम होता है इस चीज को क्लियर करना। अब जब आप लोग समझ ही सकते हैं कि 25 को अगर मई को सेकेंड अटेम्प्ट है तो सीबीएसई 25 तारीख से ठीक महज 5 दिनों पहले अपना एग्जाम खत्म करेगी। आईसीएसई तो 20 मई तक अपना एग्जाम चला रही है, खत्म कर रही है। तो आप भी ये एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं कि आपको गैप ज्यादा नहीं मिल रहा है एंड 20 तारीख के अंदर अंदर आपका एग्जाम खत्म हो जाएगा। हाल ही के स्टेटमेंट में आप देख सकते हैं आपके स्क्रीन पर मेरे प्यारे दोस्तों कि यहाँ पे बोला भी जा रहा है कि इसके साथ कोऑर्डिनेशन करके हम लोग जो है अपने बोर्ड्स के डेट शीट प्रिपेयर करेंगे जेई का, एंड साथ ही साथ कंटिन्यूअस गैप आपको बहुत ही कम मिलने का चांसेस है। थोड़ा डिफिकल्टी होता हुआ नजर आ रहा है डेट्स में। पहले ऐसा सुनने में आया था कि मिनिमम गैप आपको 3 दिन का मिलेगा हर एक एग्जाम्स में, बट जैसा कि 2 महीने का आपको टाइम मिल गया, 26 अप्रैल से आपका एग्जाम है, पूरा मार्च अप्रैल पड़ा हुआ है, तो ऐसे में लेकिन मेरी पर्सनल ओपिनियन ये है कि आपको टाइम ही कहाँ मिल रहा है, बट आप प्रिपेयर तो कर लेंगे, इतना कॉन्फिडेंस है, क्योंकि अभी आपको 2 प्री बोर्ड्स देने हैं, उसी में आपको प्रैक्टिकल्स इंटरनल्स देने हैं, तो इसमें तो समय निकल ही जाएगा। ये मेरी पर्सनल ओपिनियन, अगर बात सही लगेगी तो जरूर लाइक करिएगा। बट बेसिकली मेरे प्यारे दोस्तों ये थोड़ा बहुत इफेक्ट आप पे डालने वाला है, आपके कई सारे चेंजेस करेंगे। अब हाल ही के स्टेटमेंट में जब इनका प्रॉब्लम आया, जेई नीट का स्टूडेंट जो कंप्लेन कर रहे हैं हम कैसे फिर देंगे, मतलब सिंपल सी बात है, सबके लिए ये प्रॉब्लम हो सकती है जो उनमें जाना चाहते हैं। अब इन स्टूडेंट्स के लिए हर एक स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम होगा क्योंकि डेट्स में बदलाव कर दिए जाएंगे, जो भी सारी चीजें रहेंगी नहीं, बट ऑफिशियली अनाउंसमेंट के बाद कोई चेंजेस नहीं होगा, लेकिन गैप का इशू सबसे बड़ा बन गया स्टूडेंट के सामने इस चीज के निकलने के बाद। तो मेक श्योर आप उसी हिसाब से अपना प्रिपरेशन रखें, घबराए बिल्कुल नहीं, ठीक है। हर एक अपडेट हम सब आप तक पहुंचा रहे हैं, आपको बिल्कुल भी नहीं घबराना है, रिलैक्स रहना है। तब मिलते हैं अगले अपडेट में। Thank you so much.